आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
जो हमारे पास क्वेश्चन है वो क्या है कि हमें एक्सप्लेन करना है किसको, ''enthalpy'' को, और जो ''enthalpy'' है हमारी internal energy से कैसे डिफर करती है। तो हम बात करेंगे किसकी, ''enthalpy'' की। तो बेसिकली जो ''enthalpy'' होती है हमको, हम उसको रिप्रेजेंट करते हैं किससे, एच से। तो जो ''enthalpy'' है ना वो हमारी है क्या, वो basically sum of internal energy, मतलब जितनी हमारी internal energy है उनके सम के बराबर होती है हमारी ''enthalpy''। अब ''enthalpy'' अगर हमारी internal energy के सम के बराबर है तो ''enthalpy'' बेसिकली एक रिएक्शन हुई हमारी, कोई थर्मोडायनेमिक रिएक्शन, कोई हमारे पास एक थर्मोडायनेमिक रिएक्शन होती है, ठीक जी। तो उसमें अगर कोई थर्मोडायनेमिक रिएक्शन होती है तो जो हीट एब्जॉर्ब या इवॉल्व हुई, जो हमारी हीट एब्जॉर्ब या इवॉल्व हुई, जो हमारी हीट एब्जॉर्ब्ड हुई, जो हमारी हीट एब्जॉर्ब हुई या इवॉल्व्ड हुई और इवॉल्व्ड हुई, उसको हम क्या बोलते हैं, ''enthalpy'' बोलते हैं। वो हम क्या बोलते हैं उसको, ''enthalpy'' से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है जी। मतलब internal energy का जो सम है उस रिएक्शन में जो चीज़ हुई है उसको हम बोलते हैं ''enthalpy''। और जो internal energy है बेसिकली, जो internal energy है जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं किससे, यू से, उस वो क्या है हमारे पास, internal energy क्या है हमारे पास, sum of potential energy plus kinetic energy. जो सिस्टम में पोटेंशियल एनर्जी है और काइनेटिक एनर्जी है मॉलिक्यूल्स की, वो हमारी internal energy होती है। अब इनके रिलेशन की बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन है। हम जानते हैं delta U equal to delta Q plus delta W होता है हमारे पास। अब डेल्टा क्यू हमारे पास क्या हो जाएगा, delta U minus delta W. तो basically delta U plus P delta V, delta W को माइनस पी डेल्टा वी लिख सकते हैं जी। तो ये जो है delta U plus P delta V, इसको हम बोलते हैं डेल्टा एच। क्या बोलते हैं, डेल्टा एच। तो यही चीज हमें ध्यान रखनी होती है कि जो डेल्टा एच है हमारा delta U plus P delta V के बराबर होता है। और जो डिफरेंस है वो बस इतना ही है कि ये हमारी समय पोटेंशियल और काइनेटिक एनर्जी की, और हमारे पास ये क्या है, ''enthalpy'' जो है हीट एब्जॉर्ब्ड या इवॉल्व हुई उस रिएक्शन में।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।